हर महीने में शिवरातरी का पर्फ मनाया जाता है लेकिन फालगुन महा कि शिवरातरी का विशेश महत्व है इसे महा शिवरातरी के नाम से जाना जाता है धार्मिक मानिताओं के अनुसार फालगुन महा की चतुरदशी तिथी पर भगवान शिव और मापारवती का विवा हुआ था इसी वज़ा से फालगुन महा के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी तिथी को महाशिवरात्री का पर्फ मनाया जाता है इस बार महाशिवरात्री पर्व आठ मार्च को है इस अफसर पर भगवान शिव और मापार्वती की पूजा और व्रत करने का विधान है शायद कई लोगों को इस बात की ज़ानकारी नहीं है कि आखिर किस वज़ा से महाशिवरात्री के त्योहार को मनाया ज़ाता है अगर आपको भी इसके बारे में नहीं पता है तो आए जानते हैं क्यों मनायी ज़ाती है महाशिवरात्री पुरानिक कथा के अनुसार महाशिवरात्री पर भगवान शिव और मापार्वती का मिलन हुआ था फालगुन चतुरदशी तिथी पर भगवान शिव ने वेरागय छोड़कर देवी पार्वती संग विवा करके ग्रहस्त जीवन में प्रवेश किया था इसी वज़ा से हर साल फालगुन चतुरदशी तिथी को भगवान शिव और मापारवती के विवा की खुशी में महाशिवरात्री का त्योहार मनाया जाता है इस विशेश अफसर पर शिवभक भगवान शिव की बारात निकालते हैं इसके साथ ही भगवान भोलेनात और मापारवती की विशेश पूजा अर्चना करते हैं धार्मिक मानेताओं के अनिसार महाशिवरात्री पर व्रत, पूजा और जलाबी शेक करने पर वेवाहिक जीवन से जुड़ी तमाम तरह की परेशानिया दूर होती है और दामपत्य जीवन में सुक सम्रिद्धी आती है इसके लाबा महाशिवरात्री के दिन ही सभी द्वादश जोतिर लिंक प्रगट होई थे इस कारण से 12 जोतिर लिंक के प्रगट होने की खुशी में महाशिवरात्री का त्योहार मनाया जवाता है